दोस्तों, सेकेंड ऑफ सितंबर को भारत का पहला India made aircraft carrier INS Vikrant को कोचिन शिपयार्ड में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा कमीशन किया गया था। आज हम उस एलाइट क्लास नेशंस की लिस्ट में शामिल हो चुके हैं जो एक aircraft carrier को बना सकता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इंडिया क्या फाइनली एक ब्लू वाटर नेवी बन चुका है। लेकिन क्रिटिक्स के मुताबिक वर्ल्ड वॉर टू के बाद जैसे मैसिव वॉरशिप्स आउटडेटेड हो गई थी, क्योंकि उन्हें डिटेक्ट करना बहुत ही आसान था। कोई भी सैटेलाइट से एयरक्राफ्ट कैरियर्स को स्पॉट किया जा सकता है और इनको डुबाना भी आज के टाइम पे बहुत ईजी हो चुका है। और जानेंगे कि हमारे late chief of defence staff Bipin Rawat का क्या कहना था aircraft carrier के मुद्दे पे। दोस्तों, सबसे पहले तो vikrant के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, क्योंकि अगर शो के स्टार के बारे में ही नहीं जानेंगे तो उसकी खूबियां और खामियों के बारे में क्या ही बात करेंगे। 262 मीटर इसकी लेंथ है, यानी करीब तीन हॉकी फील्ड्स के समान। 62 मीटर्स इसकी विड्थ है और 43,000 टन्स व्हेन फुल्ली लोडेड। इतना बड़ा भारी शिप है। स्पीड है इसकी 28 नॉट्स, यानी करीबन 52 kilometre per hour. And most importantly endurance 7500 nautical miles, यानी काफ़ी दूर दूर तक ये पहुंच सकता है। इसकी कॉस्ट पड़ी 3.5 बिलियन यूएस डॉलर्स, यानी अराउंड 20,000 करोड़ रुपीस। 1700 की crew capacity and it can carry up to 30 aircrafts, जिसमें हेलीकॉप्टर्स और फाइटर एयरक्राफ्ट शामिल है। इसीलिए इसको हम एक फ्लोटिंग सिटी भी कह सकते हैं। एंड सबसे बड़ी अचीवमेंट क्या है पता है? Indian made and Indian design है ये। इससे पहले भी हमारे पास एयरक्राफ्ट कैरियर्स रह चुके हैं। INS Vikrant जो इससे पहले वाला था, जिसका ओरिजिनल नाम था एच एम एस हरक्यूलिस, जो कि 1961 में इंट्रोड्यूस हुआ था हमारी नेवी में। और I N S Virat, जिसका पहला नाम था एच एम एस हर्मिस, जो 1987 में हमारी नेवी में इंट्रोड्यूस हुआ था। दोस्तों, इस कैरियर को बनाने के लिए 20,000 टन से भी ज़्यादा वॉरशिप ग्रेड स्टील का यूज़ किया गया है और ये मिला है सेल यानी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया से। 21,500 tons of special grade steel. लेकिन ये कोई ऐसा वैसा स्टील नहीं है, इसे स्पेशल प्रोसेस से बनाया जाता है। इसको सेम मोमेंट पे हार्ड भी होना होता है और फ्लेक्सिबल भी। आप ज़रा एक बार सोचिए, माइनस सिक्सटी डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर ये आराम से सह सकता है। नॉर्मल अगर स्टील होता तो शैटर कर चुका होता। उसके ऊपर सालों तक का कोरोजन भी प्रिवेंट करना है। इस तरह के कैरियर्स को कहा जाता है स्टोबार, यानी short take off barrier assisted recovery. USA की ज़्यादातर एयरक्राफ्ट कैरियर्स में आपको कैटोबार सिस्टम देखने को मिलेगा। हमारा ये aircraft carrier ऑपरेशनल तो हो चुका है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो इसे एक aircraft carrier बनाता है, एयरक्राफ्ट्स, वही तो मिसिंग है। अभी के लिए तो mig 29k को इसमें से ट्रायल के लिए उड़ाया जा रहा है। 2016 में कैग ने सरकार और नेवी को काफ़ी क्रिटिसाइज किया था कि उन्होंने mig के फाइटर को एक्सेप्ट ही क्यों किए रशिया से? बिकॉज इसमें तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। कैग की रिपोर्ट ने ये पाया कि इस फाइटर एयरक्राफ्ट की एयर फ्रेम में प्रॉब्लम्स है, R D M K thirty three engines में प्रॉब्लम है, फ्लाई बाय वायर सिस्टम में प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम से भरा हुआ है ये एयरक्राफ्ट जिसको आप एक न्यू aircraft carrier में लगाने की कोशिश कर रहे हो। अभी इसमें यूएसए और फ्रांस ने देखा अपॉर्चुनिटी, तो उन्होंने अपनी अपनी राफेल और F A eighteen super hornet लाने की कोशिश कर रहे हैं। ये वही एफ ए एटीन है जिसको आपने टॉप गन मावेरिक में देखी थी। एंड भाई जिन जिन लोगों ने टॉप गन मावेरिक नहीं देखी है तो बहुत बड़ी चीज़ मिस कर रहे हो तुम लोग।
सबसे पहले तो टॉप गन वाली मूवी देख लेना जो शायद 1986 में लॉन्च हुआ था, उसके बाद टॉप गन मावरिक देख लेना।
खैर थोड़ा भटक गया था मैं। बोइंग का कहना है कि अगर आप ये एयरक्राफ्ट का वर्जन लेते हो तो इसमें इस डील का बहुत सारा पैसा वापस से इंडिया में हम इन्वेस्ट करेंगे। वही फ्रांस ने भी कंपटीशन में बताया कि आपके पास तो पहले से ही 36 राफेल एयरक्राफ्ट है, तो अगर आप नेवी वर्जन भी ले लेते हो, इसको कहा जाता है राफेल एम, तो ट्रेनिंग, मेंटेनेंस और लॉजिस्टिक सपोर्ट आपको ज़्यादा मिलेगा। एंड अभी अगर बात करें ब्लू वाटर नेवी की, तो इसका मतलब है जो नेवी अपने रीजन्स की सुरक्षा करने के साथ-साथ दूर कहीं जाकर अपनी शक्ति का प्रदर्शन कर सकता है। अभी इसके लिए इंडिया को चाहिए होगा एक थर्ड aircraft carrier. इसका प्रपोज्ड नाम है आईएनएस विराट। दोस्तों नेवी का मानना है कि अगर हमें अपनी पावर को प्रोजेक्ट करना है तो हमें और जगह-जगह पर सी ट्रायल्स करनी होंगी, और जो विराट की बात हो रही है वो 60,000 टन्स है, यानी इससे भी बड़ा aircraft carrier बनाने की बात हो रही है। लेकिन हमारे late chief of defence staff Bipin Rawat का कुछ और ही मानना था। उन्होंने बताया था कि हमें एक और aircraft carrier में पैसा नहीं लगाना चाहिए और हमें अंडमान, निकोबार, लक्षद्वीप इन आइलैंड्स को एक अनसिंकेबल नेवल एसेट की तरह बनाना चाहिए, जहां से हम हमारी नेवल स्ट्रेंथ को प्रोजेक्ट कर सके। लेकिन उधर एक और आर्गूमेंट भी है, हमने इतनी मुश्किल से इतना कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन करके ऐसा पावरफुल चीज़ बनाया है।
इसके बाद अगर हम एक और aircraft carrier नहीं बनाएंगे तो ये सारी प्रोग्रेस तो हम भूल जाएंगे।
अभी चिंता का विषय एक और ये है कि चाइना ने एक एंटी शिप ballistic missile बनाया है जिसका नाम है DF-21D। इसको वो कैरियर किलर भी कहते हैं। सोचो, एक मिसाइल सिस्टम जिसका रेंज 2000 किलोमीटर्स बताया जाता है और ये माक 5 की स्पीड से उड़ सकता है, और जब डिसेंड करेगा तब इसका स्पीड बताया जाता है mach 10 अचीव कर लेता है, यानी साउंड की स्पीड से 10 गुना ज़्यादा स्पीड से ये जा सकता है और पिन पॉइंट एक्यूरेसी से उस मेगा aircraft carrier को डुबा देगा। अमेरिका ने ट्राई किया था इसको रोकने के लिए एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम डेवलप करने का, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। और aircraft carrier को मेंटेन करना भयानक कॉस्टली होता है। कैरियर्स कभी भी अकेले नहीं जाते, इनका एक स्ट्राइक ग्रुप होता है, इसके साथ डिस्ट्रॉयर्स, फ्रिगेट्स, क्रूजर्स, सबमरीन सब साथ-साथ चलते हैं। तो इसको लेके ही पूरी कंट्रोवर्सी है।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इंडिया के पास अगर तीन aircraft carrier हो तो वो इनफ होगा इंडिया के लिए। एंड हमें साथ साथ अंडमान निकोबार को भी नेवल एसेट बनाना होगा, जिससे कि चाइना का जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रेटेजी है उसको काउंटर किया जा सके। दोस्तों, इस मुद्दे पे आपका क्या ओपिनियन है? Let me know in the comments and if you are new to this channel consider subscribing. Thank you for watching. जय हिंद।